Very good morning all of you. आज हम BA1st Year Library Science के फर्स्ट पेपर के तहत राष्ट्रीय पुस्तकालय के बारे में अध्ययन करेंगे। राष्ट्रीय पुस्तकालय क्या होता है, उसका इतिहास, विशेषताएं और उसके बाद में भारत के राष्ट्रीय पुस्तकालय के ऊपर हम चर्चा करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं, सभ्यता, संस्कृति और शिक्षा के विकास के साथ-साथ ही अनेक प्रकार के पुस्तकालयों का विकास हुआ है और जिसे हम निजी संग्रह कह सकते हैं, सार्वजनिक संग्रह कह सकते हैं, व्यापारिक पुस्तकालय कह सकते हैं, तकनीकी पुस्तकालय कह सकते हैं, शैक्षणिक पुस्तकालय कह सकते हैं। जैसे जैसे शिक्षा, संस्कृति और ज्ञान को बढ़ावा मिला है, वैसे वैसे उस संदर्भित पुस्तकालयों का विकास हुआ है। राष्ट्रीय पुस्तकालय अवधारणा की बात करें तो राष्ट्रीय पुस्तकालय की अवधारणा कोई ज़्यादा पुरानी नहीं है। इस अवधारणा का विकास मुख्य रूप से पश्चिमी देशों से शुरुआत होती है। जैसे जैसे वहाँ औद्योगिकरण होता है, औद्योगिक क्रांति होती है, पुनर्जागरण होता है, तब विभिन्न प्रकार की जो खोजें और रिसर्च होने लगते हैं। उसके बाद में जैसे जैसे ज्ञान में वृद्धि होती है और उसी दरमियान जब वहाँ पर प्रिंटिंग यानी मुद्रण का आविष्कार होता है जॉन गुटनबर्ग के द्वारा, तो वहाँ पर प्रलेखों में वृद्धि होती है। प्रलेखों में वृद्धि होती है तो उस उन प्रलेखों को संरक्षित करना भी एक, उस ज्ञान को संरक्षित करना भी एक महत्वपूर्ण काम हो जाता है। ऐसी स्थिति में पुस्तकालयों का विकास हुआ है और जो राष्ट्रीय पुस्तकालय का विकास हुआ है, उस राष्ट्रीय पुस्तकालय के विकास का अर्थ यह है कि उस राष्ट्र में जो प्रलेख उत्पन्न हो रहे हैं, जो पुस्तकें लिखी जा रही है या जो भी रिसर्च हो रहे हैं, वह प्लस उस देश के ऊपर लिखे जा रहे प्रलेखों का संग्रह होता है। मतलब एक राष्ट्रीय सूचना प्रणाली होती है जिसके तहत कि उन प्रलेखों को कहीं पर भी एक जगह पर व्यवस्थित करके उनको भविष्य के लिए संरक्षित किया जा सके, उन प्रलेखों को आने वाली पीढ़ियों के लिए संरक्षित किया जा सके। तो यही जो राष्ट्रीय पुस्तकालय के प्रादुर्भाव की अवधारणा है कि जो किसी भी देश का जो ज्ञान होता है उस ज्ञान को संरक्षित करना, एक राष्ट्रीय स्तर पर संरक्षित करना और उस ज्ञान को आगे के लिए, भावी पीढ़ियों के लिए के लिए उपयोग लायक बनाना, भावी पीढ़ी उसका उपयोग कर सके, इस प्रकार से उसको बनाना। जैसा कि हम जानते हैं कि जो इसकी अगर ऐतिहासिक पृष्ठभूमि देखा जाए तो मानव जत, सभ्यता जितनी पुरानी है उतना पुराना ही पुस्तकालयों का इतिहास है और पुस्तकालय का जो इतिहास है वह लिपि के इतिहास के समानांतर रहा है। जिस प्रकार से व्यक्ति ने लिखना शुरू किया है, किसी अपने विचारों को, अपने भावों को, अपनी अपनी अभिव्यक्तियों को, अपने बौद्धिक उद्दीपन को लिखना स्टार्ट किया है, उनको किसी न किसी रूप में, चित्रण के रूप में या लिखने के रूप में या किसी हाव भाव के रूप में व्यवस्थित किया है तो वही पुस्तकालय के विकास का इतिहास है। आज हम चट्टानों पर विभिन्न चित्रण लेखन देखते हैं, ताम्रपत्र देखते हैं, या फिर पेपराइज जो पेड़ों की छालों पर लिखे जाते थे, चर्म पत्रों पर लिखे जाते थे, हड्डियों पर उकेरे जाते थे, चट्टानों को काट कर ऐसी चित्र बनाए जाते थे जो किसी भाव को व्यक्त करें। तो यही पुस्तकालय का इतिहास है और यही जो उनको संरक्षित किया गया, उन भावों को संरक्षित किया गया उन लोगों के द्वारा, उस समय का उनका जो बौद्धिक स्तर होगा वो उस हिसाब से होगा, लेकिन उनका जो उद्देश्य था वो अपने भावों को लोगों को बताने का, यानी उनको संरक्षित करने का उद्देश्य था कि लोग इस उन भावों को देखें। तो जो राष्ट्रीय पुस्तकालय का जो उद्देश्य होता है वह यही है कि जो ज्ञान है, जो भी भाव है, उनको एक जगह पर व्यवस्थित करना और भावी पीढ़ियों के लिए उसको उपयोगी बनाना। और राष्ट्रीय पुस्तकालय की जो अवधारणा है वो पुनर्जागरण काल के बाद में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ती है और जिस प्रकार से मुद्रण का आविष्कार हो जाता है उस उसके साथ ही राष्ट्रीय पुस्तकालय का जो सिस्टम है वो बढ़ने लगता है। और जो जो सर्वाधिक इसका जो जो शुरुआत हुई है वह यूरोपियन कंट्रीज़ में हुई है। फ्रांस में सबसे पहले वहाँ के एक विश्वविद्यालय पुस्तकालय को राष्ट्रीय पुस्तकालय का दर्जा देकर वहाँ पर राष्ट्रीय स्तर के प्रलेखों का संग्रहण शुरू किया गया माना जाता है। अब राष्ट्रीय पुस्तकालय की परिभाषा क्या है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। अब परिभाषाओं को पर्टिकुलर टर्म के रूप में देखते हैं तो अमेरिकन लाइब्रेरी एसोसिएशन की जो ग्लोसरी है उसमें राष्ट्रीय पुस्तकालय को परिभाषित करते हुए कहा है कि राष्ट्र द्वारा अनुरक्षित एक पुस्तकालय, यानी राष्ट्र के द्वारा अनुरक्षित किया गया एक पुस्तकालय। अब राष्ट्र के द्वारा अनुरक्षित तो बहुत सारे पुस्तकालय किए जाते हैं, लेकिन राष्ट्र राष्ट्रीय स्तर पर एक सिस्टम तैयार करने वाला, क्योंकि सार्वजनिक पुस्तकालय होते हैं वो राष्ट्र के द्वारा ही तैयार किए जाते हैं, लेकिन सार्वजनिक पुस्तकालय में हो सकता है सभी प्रकार के प्रलेख ना हो, लेकिन राष्ट्रीय पुस्तकालय वह होता है जिसमें उस राष्ट्र के संबंधित जितने भी प्रलेख प्रकाशित होते हैं वो सभी प्रलेख और उस राष्ट्र के ऊपर विदेशों में जितने भी प्रलेख प्रकाशित होते हैं वो सभी प्रलेख उस राष्ट्रीय पुस्तकालय तंत्र में स्थापित हो।
इसके अलावा डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने अपनी परिभाषा दी है, वह है यह कि वह पुस्तकालय जिसका दायित्व भावी जनता के उपयोग हेतु देश की लिखित कृतियों का संग्रह और संरक्षण करना है, राष्ट्रीय केंद्रीय पुस्तकालय कहलाते हैं। दूसरे शब्दों में वह विचारों के संकलन और विकेंद्रीकरण का प्रधान केंद्र होता है। डॉक्टर एस आर रंगनाथन कहते हैं कि राष्ट्रीय पुस्तकालय का दायित्व भावी जनता के उपयोग हेतु देश की जो लिखित जो कृतियाँ हैं, चाहे वो किसी भी रूप में है, उन कृतियों का संग्रह करना और उनका संरक्षण करना राष्ट्रीय पुस्तकालय कहलाता है। अब हम अगर राष्ट्रीय पुस्तकालय की विशेषताओं की बात करें तो राष्ट्रीय पुस्तकालय की विशेषताएँ, राष्ट्रीय पुस्तकालय एक राष्ट्रीय महत्व का संस्थान होता है। वह उस देश के संविधान के अनुरूप उसकी स्थापना की जाती है। तो राष्ट्रीय पुस्तकालय होता है वह किसी भी देश का राष्ट्रीय राष्ट्रीय महत्व की संस्था होता है। राष्ट्रीय पुस्तकालय केंद्रीय सरकार द्वारा लोक निधि यानी पब्लिक फंड के द्वारा संस्थापित और परिपोषित किया जाता है। और राष्ट्रीय जो पुस्तकालय होता है वह प्रतिलिपि अधिकार पुस्तकालय होता है, कॉपीराइट पुस्तकालय होता है। अर्थात किसी भी देश के राष्ट्रीय पुस्तकालय में उस देश में जो प्रकाशित पाठ्य सामग्री है उस सामग्री को एकत्रित करने और अनुरक्षित करने का उसके पास में अधिकार होता है, चाहे वो किसी भी लेखक के द्वारा लिखी गई हो, कॉपीराइट का उल्लंघन नहीं होता है। अगर कोई प्रकाशन होता है किसी पुस्तक का, किसी भी लेखक का, तो उसको एक कॉपीराइट का अधिकार होता है, जिसको हम कॉपीराइट को हम अलग उसमें पढ़ेंगे। तो कॉपीराइट के आधार पर वो व्यक्ति अपने प्रलेख को कहीं भी चोरी होने से या उस प्रलेख की प्रतिलिपि होने या उसका कोई गलत उपयोग होने से बचा सकता है। लेकिन राष्ट्रीय पुस्तकालय को इसकी छूट होती है। राष्ट्रीय पुस्तकालय किसी भी जो प्रकाशित ग्रंथ होता है, जो लिखित ग्रंथ होता है, उसके जो प्रतिलिपि अधिकार है उसके अंतर्गत नहीं होता है और उसको अपनी एक प्रति राष्ट्रीय पुस्तकालय को जमा करवानी होती है। तो एक कॉपीराइट लाइब्रेरी होता है। राष्ट्रीय पुस्तकालय का प्रावधान समूचे राष्ट्र की आवश्यकताओं को संतुष्ट करने के लिए किया जाता है।
यानी जो राष्ट्र की जो आवश्यकताएँ हैं, जो अध्ययन संबंधित, ज्ञान संबंधित, रिसर्च के संबंधित या प्रलेखों के संबंधित, उन सभी को संतुष्ट करने के लिए राष्ट्रीय पुस्तकालय का प्रावधान किया जाता है। चाहे उस देश की राष्ट्र जो प्रकाशित प्रलेख हो या उस देश के ऊपर प्रकाशित प्रलेख हो। जैसे हम हमारे देश के राष्ट्रीय पुस्तकालय की बात करें तो हमारे राष्ट्र के जो राष्ट्रीय पुस्तकालय है उसमें हमारे देश में जो प्रकाशित प्रलेख हैं वो होंगे और हमारे देश के ऊपर पूरे विश्व में कहीं भी प्रलेख प्रकाशित होंगे उनकी प्रति वहाँ पर होगी। तो हमारे देश के अंदर और हमारे देश के ऊपर लिखे जाने वाले जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं, प्रलेख, किताबें, पुस्तकें जो भी होते हैं, वह राष्ट्रीय पुस्तकालय के अंतर्गत आते हैं, वहाँ पर रहते हैं। यह पुस्तकालय विभिन्न पुस्तकालयों को जो अप्राप्य है, दुर्लभ है या हस्तलिखित सामग्री है, उसको पुनर्रक्षित करके उनको लोगों के लिए उपलब्ध करवाता है। राष्ट्रीय जो पुस्तकालय होता उसकी एक विशेषता यह भी होती है कि जितने भी जो अप्राप्य पुस्तकें हैं, जो पांडुलिपियाँ हैं, जो पुराने प्राचीन ग्रंथ हैं, जो जीर्ण शीर्ण अवस्था में हो गए हैं, उनको रिप्रोड्यूस करें, उनको पुनर्उत्पादित करें, उनको इस प्रकार से व्यवस्थित करें कि लोग उनको देख पाएँ। माइक्रोफिल्म के रूप में, माइक्रोग्राफी ग्राफिक के रूप में, माइक्रोफिश के रूप में, या फिर आने वर्तमान समय में डिजिटल रूप में उन प्रलेखों को जो ताम्रपत्र या ताड़पत्र या जो हस्तलिखित ग्रंथ हैं जो किसी भी तरीके से लिखे गए हैं, उनको इस प्रकार से डिजिटाइज या उनको पुनर्स्थापित करना कि उनका लोगों का उपयोग कर पाए। जो प्राचीन ग्रंथ हैं उनका भी आज के जो जनता है, यूजर्स हैं, वो उपयोग कर पाए। राष्ट्रीय पुस्तकालय अनेक राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व के कार्य संपादित करता है। विभिन्न देशों के साथ में संबंध स्थापित करता है। विभिन्न देशों के जो ग्रंथ ज्ञान होता है उनका आदान प्रदान का एक राष्ट्रीय स्तर का एक संस्थान होता है, एक इंस्टीट्यूशन होता है, एक सिस्टम होता है। यह पुस्तकालय देश के अन्य पुस्तकालयों को नियोजन, तकनीक तथा संगठन की दृष्टि से मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है। जो राष्ट्रीय पुस्तकालय होता है वह उस देश के अन्य जो सार्वजनिक पुस्तकालय होता है उनका एक प्रतिनिधि होता है, उनका एक मार्गदर्शक होता है, जो कि वहाँ पर उनकी प्लानिंग करने में, उनके काम करने में, उनकी तकनीकी संगठन आदि के बारे में मार्गदर्शन प्रदान करता है।
ये सभी जो विशेषताएँ हैं किसी भी देश में राष्ट्रीय पुस्तकालय को उस देश का विशालतम पुस्तकालय बना देती है और इस प्रकार वह उस देश के पुस्तकालय तंत्र लाइब्रेरी सिस्टम के शीर्ष पर स्थापित होता है। जो हमने इन विशेषताओं के ऊपर बात की, यह सभी विशेषताएँ जिस पुस्तकालय में होती है वह राष्ट्रीय पुस्तकालय होता है और वह अपने आप में एक उस उस देश के जो पुस्तकालय तंत्र होता है उसके शीर्ष पर अपने आप में वो आ जाता है। अब राष्ट्रीय पुस्तकालय के कार्य क्या-क्या होते हैं उसके ऊपर हम चर्चा करते हैं। अगर राष्ट्रीय पुस्तकालय का इतिहास देखें, जब ग्रंथों की संख्या कम हुआ करती थी, हस्तलिखित ग्रंथ होते थे यानी मैन्युस्क्रिप्ट जिनको हम पांडुलिपि बोलते हैं, तब इसका कार्य केवल किस जो कार्य होता था वो किसी देश में प्रकाशित साहित्य को इकट्ठा करना होता था और उसको सुरक्षित करना होता था और वह एक शान के रूप में होता था। कोई भी राजा महाराजा वहाँ जो पुस्तकें होती थी उनका संग्रह करता था और वहाँ ज्ञान का भंडार करता था, लेकिन वो सार्वजनिक लोगों के लिए उपलब्ध नहीं करवाया जाता था। लेकिन जैसे जैसे परिवर्तन हुए, मुद्रण का आविष्कार हुआ, वैसे वैसे राष्ट्रीय पुस्तकालय के जो कार्य थे वो कार्य परिवर्तित हो गए और राष्ट्रीय पुस्तकालय सन जो सामान्य लोग होते थे उन सामान्य लोगों के लिए वो खुलने लग गया, सार्वजनिक उपयोग में आने लग गया था। संग्रह के विकास जो इसके प्रमुख कार्य हैं उनमें प्रमुख जो काम है वह है संग्रह का विकास, संरक्षण संबंधित कार्य। जो राष्ट्रीय पुस्तकालय होता है इसका जो प्रमुख काम होता है वह यही होता है कि संग्रह विकास करना। संग्रह यानी प्रलेखों का संग्रह करना, उनको डेवलपमेंट करना, आ, उन इस मतलब उसको इस प्रकार से व्यवस्थित करना कि पूरे देश के प्रलेख और उस देश के संबंधित विदेशों में जो प्रकाशित होते हैं प्रलेख, उनका एक सिस्टमेटिक कलेक्शन हो और देश के लोगों के लिए उपयोग में आ सके। राष्ट्रीय पुस्तकालय के जो प्रमुख दो कार्य होते हैं वह राष्ट्र के अंदर के जो राष्ट्र में प्रकाशित होते हैं वो और उस राष्ट्र के ऊपर विदेशों में प्रकाशित होने वाले प्रलेख, और उनको फिर प्रलेखों का संग्रह करना और संग्रह करके उनको सुरक्षित करना, व्यवस्थित करना और उपयोग लायक बनाना, लोग उसका उनका उपयोग कर सके, इस प्रकार से उनको तैयार करना। अब राष्ट्र में जो प्रकाशित पुस्तकें हैं उन प्रकाशित पुस्तकों को किस प्रकार राष्ट्रीय पुस्तकालय प्राप्त करेगा, तो इसके लिए समय-समय पर सरकार ने नियम बनाए हैं। जैसे डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट उन्नीस सौ चौवन, तो डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट उन्नीस सौ चौवन था, उसके अंतर्गत जो राष्ट्रीय पुस्तकालय होता है उस पुस्तकालय को जितने भी प्रकाशक होते हैं, जो राइटर होते हैं, उनको अपने पुस्तक की एक प्रति वहाँ पर निःशुल्क रूप से जमा करवानी पड़ती है। अगर जमा नहीं करवाते हैं तो उनके विरुद्ध उस डिलीवरी ऑफ बुक एक्ट यानी बुक आवाप्ति अधिनियम उन्नीस सौ चौवन के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई, कानूनी कार्रवाई की जाती है। तो जो जितने भी प्रकाशक होते हैं वो जो पुस्तकें पब्लिश करते हैं उसकी एक प्रति राष्ट्रीय पुस्तकालय को उपलब्ध करवानी होती है। इसके अलावा भारत में तीन पुस्तकालय और हैं, उन्हें उनको भी एक डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट अधिनियम के तहत उस एक एक प्रति उन चारों पुस्तकालयों को जमा करवानी पड़ती है, जिसमें जो राष्ट्रीय पुस्तकालय और इसके अलावा तीन जो पुस्तकालय होते हैं, यह पूरा हम डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट में, जो कि अलग से एक टॉपिक है हमारा, उन उसमें पढ़ेंगे, तब इनके ऊपर हम अध्ययन करेंगे। तो राष्ट्रीय महत्व का जो संस्थान राष्ट्रीय पुस्तकालय होता है उसका संग्रह विकास में जो डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट है वह महत्वपूर्ण रोल अदा करता है, जिससे कि उस पुस्तकालय के देश में जो जो प्रकाशन हो रहे हैं उनके प्रति उसके पास में पहुंचती है। विदेशी जो प्रकाशन होते हैं वो हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं, इसके ऊपर हम बात करते हैं। प्रमुख शासकीय प्रकाशनों को दूसरे देश के राष्ट्रीय केंद्रीय पुस्तकालयों के सहयोग से पारस्परिक विनिमय के द्वारा प्राप्त करें। जो हमारे देश के ऊपर विदेशों में ग्रंथ लिखे जा रहे हैं उनको उन देशों के जो पुस्तकालय तंत्र है उनके साथ में सहयोग प्राप्त करके विनिमय के द्वारा हम उनको वहाँ से अपने ग्रंथ प्राप्त करें। और भारत में किसी विदेश के ऊपर लिखे जाने वाले ग्रंथ हैं वो हमारे यहाँ से प्राप्त करें, ताकि विनिमय के द्वारा, सहयोग के द्वारा जो ग्रंथ हैं वह एक दूसरे देश में पहुँच सके। संस्था और व्यक्तिगत प्रकाशन जो महत्वपूर्ण अथवा आवश्यक है उसे क्रय द्वारा प्राप्त कर सकता है। विदेशों में जो भारत के ऊपर जो ग्रंथ प्रकाशित होते हैं, भारतीय लोगों के ऊपर ग्रंथ या भारतीय कल्चर या किसी भी सिस्टम के ऊपर जो कि भारत के संदर्भित है, जो ग्रंथ प्रकाशित होते हैं उनको क्रय के द्वारा भी हम प्राप्त कर सकते हैं, भारत का राष्ट्रीय पुस्तकालय प्राप्त कर सकता है। संयुक्त राष्ट्र संघ और उसके सभी अंगों के प्रकाशनों को उपहार स्वरूप प्राप्त कर सकते हैं हम। साथ ही साथ दुर्लभ ग्रंथ और महत्वपूर्ण हस्तलिखित ग्रंथों को संग्रह को क्रय के द्वारा खरीद सकते हैं। देश के दिवंगत प्रमुख विद्वान और वैज्ञानिक के व्यक्तिगत ग्रंथ संग्रह को प्राप्त करने की दिशा में भी उनको भी हम प्राप्त कर सकते हैं, उनके ऊपर भी ध्यान दें। अतिरिक्त जो प्रतियां होती है राष्ट्रीय जो केंद्रीय पुस्तकालय में जो अप्राप्य एवं आवश्यक प्राचीन देसी व विदेशी प्रकाशनों को प्राप्त करने के लिए डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने कुछ सुझाव बताए हैं, दिए हैं, जिसके अंतर्गत।
केंद्रीय पुस्तकालय देश विदेश के अन्य पुस्तकालयों से संपर्क स्थापित करके पारस्परिक आदान प्रदान के माध्यमों से पुस्तकालय में उपलब्ध उपयोगी अतिरिक्त जो प्रतियाँ हैं उनको प्राप्त कर सकते हैं। अब जो ये प्रमुख जो काम था वह संग्रह विकास का था। किस प्रकार हम आ, हमारे राष्ट्रीय पुस्तकालय में संग्रह विकास करें, तो आ, जो प्रमुख बात थी वह जो भारत के अंदर जो प्रकाशित हो रहे हैं ग्रंथ उनको तो डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट के द्वारा हम प्राप्त कर सकते हैं, और विदेशों में जो भारत के ऊपर ग्रंथ प्रकाशित हो रहे हैं हम उनको विनिमय के द्वारा, क्रय के द्वारा, सहयोग प्राप्त करके उनको हम प्राप्त कर सकते हैं। यानी किसी भी प्रकार से हम उनको सहयोग प्राप्त कर करके प्राप्त कर सकते हैं और उनको विनिमय के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं और उनको क्रय करके उपहार के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। अब राष्ट्रीय पुस्तकालय का जो दूसरा काम है वह प्रसार के संबंधित काम है। राष्ट्रीय पुस्तकालय का जो राष्ट्रीय पुस्तकालय के अंतर्गत जो भी प्रलेख होते हैं, जो डॉक्यूमेंट होते हैं, उनका उनको संग्रहित करके उनका प्रचार प्रसार करना, पाठकों को बताना कि राष्ट्रीय पुस्तकालय में ये ये ग्रंथ उपलब्ध है और पाठक इसका उपयोग करें। तो जो प्रसार और प्रचार संबंधित कार्य है उसको करना होता है। अब जो प्रसार की बात करें तो ऐसी लिस्टें तैयार करना, ऐसे कैटलॉग तैयार करना, सूची तैयार करना जो कि लोगों तक पहुँचे कि भारतीय राष्ट्रीय पुस्तकालय में ये इस इस प्रकार की पुस्तकें, इस इस प्रकार के प्रलेख, फोटोग्राफिक्स, ताम्रपत्र या फिर हस्तलिखित ग्रंथ, कुछ भी जो भी है वो राष्ट्रीय पुस्तकालय में अवस्थित है। तो इसके लिए नेशनल बिब्लियोग्राफी करके जो एक बिब्लियोग्राफी होती है, ग्रंथ सूची होती है, जो कि भारत सरकार के द्वारा, भारत के जो संदर्भ पुस्तकालय है उसके द्वारा प्रकाशित होती है, national bibliography, Indian national bibliography. तो उस प्रकाशन, उसमें पूरे भारत में जो राष्ट्रीय पुस्तकालय के जो ग्रंथ हैं या भारत में जितने भी ग्रंथ प्रकाशित होते हैं या भारतीय के ऊपर, भारत के ऊपर जो प्रकाशित विदेशों में ग्रंथ हैं, उनकी एक सूची होती है ग्रंथों के नाम की, लेखकों की। उसके द्वारा भी हम उन ग्रंथों के बारे में अध्ययन कर सकते हैं, हमें, हम पता कर सकते हैं कि इस पुस्तकालय में ये ग्रंथ हैं, उसको हम प्राप्त करके पढ़ सकते हैं। तो ये प्रसार के संबंध में ये एक प्रमुख काम होता है कि लोगों को बताना कि किस प्रकार का कलेक्शन हमारे राष्ट्रीय पुस्तकालय में है। और इसके अलावा विभिन्न विषयों पर जो पूर्व में प्रकाशित पुस्तकें हैं उनकी ग्रंथ सूची संकलित करना, वर्तमान में प्रकाशित होने वाले शोध तथा अन्य पत्र पत्रिकाओं की निर्देशिका प्रकाशित करना, राष्ट्रीय हित के वर्तमान साहित्य का सारांश तैयार करना और उसे प्रकाशित करना, और सहकारी वर्गीकरण और सूचीकरण करना ताकि पता चल सके कि पुस्तकालय में यह ग्रंथ है।
इसके अलावा राष्ट्रीय ग्रंथ सूची, जैसा कि मैंने अभी बताया था कि जो राष्ट्रीय ग्रंथ सूची होती है, इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी जिसे हम कहते हैं, तो वह देश के सभी नागरिकों को अपने विषयों से संबंधित तथा सरकार को नवीनतम प्रकाशनों से अवगत कराने के लिए नियमित रूप से राष्ट्रीय सूची प्रकाशित करना राष्ट्रीय पुस्तकालय का एक महत्वपूर्ण कार्य होता है। राष्ट्रीय जो सूची है, ग्रंथ सूची है, उसका जो प्रादुर्भाव फ्रांस के राष्ट्रीय केंद्रीय पुस्तकालय से माना जाता है, जिन्होंने फर्स्ट प्रथम राष्ट्रीय ग्रंथ सूची का विचार किया था और वहाँ की राष्ट्रीय ग्रंथ सूची तैयार की थी। भारत में भी राष्ट्रीय ग्रंथ सूची केंद्रीय संदर्भ पुस्तकालय यानी सेंट्रल रेफरेंस लाइब्रेरी कोलकाता के द्वारा प्रकाशन होता है। तो एक प्रमुख ये भी काम होता है राष्ट्रीय पुस्तकालय का कि राष्ट्रीय ग्रंथ सूची यानी नेशनल बिब्लियोग्राफी तैयार करना, जो कि भारत की इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी है, इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी INB, जिसकी जो शुरुआत है वो उन्नीस सौ सत्तावन से मानी जाती है। उन्नीस सौ सत्तावन से में पहली भारत की राष्ट्रीय ग्रंथ सूची तैयार हुई थी, जो कि वहाँ की जो संदर्भ पुस्तकालय है, जो भारत का राष्ट्रीय पुस्तकालय है कोलकाता में, उसके अंदर ही एक संदर्भ पुस्तकालय है, उसके द्वारा उसका प्रकाशन किया जाता है इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी का, भारतीय ग्रंथ सूची का। इसके अलावा पाठक के संबंधित जो सेवाएँ होती है वह एक राष्ट्रीय पुस्तकालय का प्रमुख कार्य होता है। जैसे गहन अध्ययन करने वाले पाठक, जैसे शोधकर्ता, लेखक, विद्वान आदि को पढ़ने और परामर्श देने के लिए सभी प्रकार की सुविधा उपलब्ध करवाना, संदर्भ और सूचना सेवाएँ उपलब्ध करवाना, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अंतर पुस्तकालय आदान प्रदान की सेवाएँ उपलब्ध करवाना, प्रलेखन के संबंधित सेवाएँ प्रदान करवाना, सरकार, व्यापार और उद्योग के लिए विशिष्ट सेवाएँ प्रदान करना, उनको विशिष्ट तकनीकी सहायता प्रदान करना और उनको ग्रंथ सूची निर्माण के लिए प्रेरित करना, ये सभी जो पाठक के संबंधित सेवाएँ होती है वह होती है। समन्वय का कार्य करना, राष्ट्रीय पुस्तकालय का पूरे देश के जितने भी पुस्तकालय होते हैं उन पुस्तकालयों के साथ में कोऑर्डिनेशन करके उन पुस्तकालयों को मार्गदर्शन प्रदान करना होता है, उनका नियोजन करना, उनका प्रशासन किस प्रकार से एक सिस्टम चलाया जाए पूरे देश में पुस्तकालय तंत्र, उसको एक शीर्ष के रूप में रहते हुए उनका मार्गदर्शन करना होता है, उनका समन्वय का कार्य करना होता है।
और एक प्रयोगशाला संबंधित कार्य, प्रयोगशाला के रूप में कार्य करना। जैसा कि हम जानते हैं कि विज्ञान के विषयों के लिए एक लेबोरेटरी होती है, तो सामाजिक विज्ञान के जो विषय होते हैं, जो मानविकी विज्ञान के विषय होते हैं, उनकी लेबोरेटरी पुस्तकालय होती है। वहीं पर लोग उन विषयों के संबंधित, सामाजिक विज्ञान के संबंधित, मानविकी संबंधित विषयों के ऊपर रिसर्च करते हैं, अध्ययन करते हैं, गहन अध्ययन करते हैं, नए ज्ञान को बढ़ावा मिलता है। तो एक प्रयोगशाला के रूप में तैयार होना, अपने आप को तैयार करना, तो ये एक राष्ट्रीय पुस्तकालय का महत्वपूर्ण कार्य होता है कि एक ज्ञान की प्रयोगशाला के रूप में अपने आप को तैयार करना। तो ये प्रमुख राष्ट्रीय जो पुस्तकालय होता है उसके कार्य थे। अब हम बात करेंगे भारत के राष्ट्रीय पुस्तकालय की। तो भारत का जो राष्ट्रीय पुस्तकालय है, भारत का राष्ट्रीय पुस्तकालय उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद में बना था। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बासठ की अनुसूची सात में राष्ट्रीय पुस्तकालय की स्थापना का प्रावधान है और उससे राष्ट्रीय राष्ट्रीय महत्व की संस्था घोषित करने का भी प्रावधान किया जाता है। उसको राष्ट्रीय महत्व की संस्था घोषित किया जाता है। भारत का जो राष्ट्रीय पुस्तकालय है वह कोलकाता में स्थित है। इसके विकास का एक लंबा इतिहास है। हम इसके इतिहास को तीन भागों में बांटते हैं, तीन चरणों में बांटते हैं। पहला चरण, दूसरा चरण और तीसरा चरण। पहला चरण 1835 से 1903, दूसरा चरण 1903 से उन्नीस और तीसरा चरण है वह उन्नीस सौ सैंतालीस और 48 में जब राष्ट्रीय पुस्तकालय बना था। प्रथम चरण की बात करें तो प्रथम चरण 1835, सन 1835 जब भारत देश अंग्रेजों के अधीन था, तब 1835 में वहाँ के लोगों ने, कोलकाता के लोगों ने एक कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी के रूप में, एक सार्वजनिक पुस्तकालय के रूप में एक पुस्तकालय की स्थापना की थी जन सहयोग से वहाँ के लोगों ने, जो जिसका उद्देश्य था वहाँ का जो समुदाय होता था वहाँ के स्थानीय लोगों को पुस्तकालय सेवा उपलब्ध करवाना था। और उसको 1936 21 मार्च को सब सर्वसाधारण के लिए, सब सभी लोगों के लिए खोल दिया गया था। सन 1944 में कलकत्ता सार्वजनिक पुस्तकालय एक बड़े भवन में हस्तांतरित किया गया। इस भवन को लॉर्ड मेटकॉफ के सम्मान में बनाया गया था।
सन अठारह सौ सत्तावन में भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का प्रादुर्भाव हुआ था। जो भारत की जो राष्ट्रीय क्रांति हुई थी अठारह सौ सत्तावन में, उस क्रांति के साथ में ही जो विदेशी समुदाय, जो यूरोपियन समुदाय उस पुस्तकालय का सहयोग दे रहा था, वह पुस्तकालय का सहयोग उन्होंने देना बंद कर दिया था। यानी जब पुस्तकालय की शुरुआत होती है 1835 में, 1836 में उन लोगों के लिए सार्वजनिक रूप से खोल दिया जाता है। फिर कोलकाता पर अंग्रेजों का जो शासन था, अंग्रेजी समुदाय के जो लोग रहते थे वो भी उस पुस्तकालय का उपयोग करते थे, वहाँ पर अपना सहयोग देते थे। लेकिन अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई तो उन्होंने अपना सहयोग देना बंद कर दिया था। तो उन्नीस सौ उनसाठ के बाद में पूरी जो दशक, दो तीन दशक निकले थे, वो एक सार्वजनिक पुस्तकालय में उसके के रूप में उस पुस्तकालय के निकले थे और अंग्रेजों ने जो भी विदेशी जो लोग थे उन्होंने उस पुस्तकालय में सहयोग देना बंद कर दिया था। तो यह प्रथम चरण था। द्वितीय चरण 1903 से उन्नीस सौ सैंतालीस, जिसे कि हम द इम्पीरियल लाइब्रेरी कहते हैं। सन अठारह सौ निन्यानवे में जब लॉर्ड कर्जन भारत का वायसराय बनकर आए थे तो उन्होंने कलकत्ता नगर के सभी पुस्तकालयों का सर्वेक्षण करवाया था। नगर में एक अच्छे पुस्तकालय की स्थापना के उद्देश्य से उन्होंने कलकत्ता सार्वजनिक पुस्तकालय को क्रय करके उससे इम्पीरियल लाइब्रेरी के आ, में मतलब उस इम्पीरियल लाइब्रेरी के रूप में मिलाने का विचार प्रकट किया, जो कि उस समय केवल सरकारी कर्मचारियों के लिए ही खुली थी। मतलब उस दौरान जो सार्वजनिक पुस्तकालय था उस दौरान एक इम्पीरियल लाइब्रेरी भी जो लॉर्ड कर्जन आए थे भारत, उनके द्वारा स्थापित, उनके पहले स्थापित की गई थी, लेकिन उन्होंने कोलकाता में पुस्तकालय का सर्वेक्षण करवाया था और सर्वेक्षण करवाकर उन्होंने जो सार्वजनिक पुस्तकालय था उसको जो इम्पीरियल लाइब्रेरी थी उसमें मिलाने का आ, की शुरुआत की उन्होंने काम किया था। 30 जनवरी 1903 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया। इम्पीरियल लाइब्रेरी के नाम से इसको, इसका नाम दिया था। ब्रिटिश म्यूजियम के जो, ब्रिटिश म्यूजियम यानी ब्रिटेन में जो राष्ट्रीय पुस्तकालय था ब्रिटिश म्यूजियम नाम से, वहाँ के सहायक लाइब्रेरियन थे, असिस्टेंट लाइब्रेरियन थे जॉन मैकफरलेन, उसको प्रथम लाइब्रेरियन नियुक्त किया गया था द इम्पीरियल लाइब्रेरी का, जो कि कोलकाता के सार्वजनिक पुस्तकालय तथा पहले की बनी हुई इंपीरियल इंपीरियल लाइब्रेरी को जोड़कर बनाया गया था।
मैकफरलेन की नियुक्ति की गई असिस्टेंट लाइब्रेरियन के रूप में और सॉरी वहाँ जो असिस्टेंट लाइब्रेरियन था, जो ब्रिटिश म्यूजियम में था, उसको लाइब्रेरियन के रूप में, ग्रंथालय के रूप में, जो इम्पीरियल लाइब्रेरी थी कोलकाता में, उसका प्रथम ग्रंथालय नियुक्त किया था। उन्होंने पुस्तकालय में जो ग्रंथ सूची, पत्रक सूची का निर्माण किया था, श्री गणेश किया था और भारत में जो प्रकाशित होने वाले सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ थे, उनको एकत्रित करना उनका प्रमुख उन्होंने ध्येय बनाया था, उनको एकत्रित करना शुरू किया गया था। 1908 में भारत के सुप्रसिद्ध भाषाविद श्री हरिनाथ डे को इसका ग्रंथालय नियुक्त किया था। जॉन मैकफार्लेन के बाद में हरिनाथ डे को इसका ग्रंथालय यानी लाइब्रेरियन नियुक्त किया था। 1911 में मृत्यु जो हरिनाथ डे हरिनाथ डे थे, उनकी मृत्यु के पश्चात श्री जे ए चैपमैन को उस पुस्तकालय का पुस्तकालय अध्यक्ष का पदभार दिया था। 1928 में भारत सरकार ने इसके पुनर्गठन एवं प्रशासनिक सुधार हेतु जे ए रिचे की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया। इस समिति ने अन्य सभी बिंदुओं के साथ एक विशेष अनुशंसा की कि इंपीरियल लाइब्रेरी को एक आवप्ति पुस्तकालय घोषित किया जाए। आवप्ति यानी डिलीवरी, पुस्तक पुस्तकों को संग्रह करने वाला पुस्तकालय। तो आवप्ति पुस्तकालय घोषित करना, करने के बाद में विधि के अंतर्गत या कानून के द्वारा देश में प्रकाशित प्रत्येक पुस्तक की दो प्रतियां इस पुस्तकालय को भेजी जानी सुनिश्चित की गई। परंतु इस अनुशंसा का प्रभाव उन्नीस सौ चौवन से दिखने को मिला, जबकि डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट जो एक पुस्तकालय अधिनियम बनाया गया था उसके बाद में ही दिखाई देने लगा। उन्होंने 1927 में रिचे कमेटी की अनुशंसा पर वो आवृत्ति पुस्तकालय घोषित किया गया, लेकिन उस पर इतना आ, कोई बल नहीं दिया गया और पुस्तकों का जो प्रतियां जो जमा करवानी थी वो लोग नहीं करवाते थे जो प्रकाशक होते थे। लेकिन स्वतंत्र भारत में जो भारत के स्वतंत्र होने के बाद में उन्नीस सौ चौवन में पुस्तकालय आवृत्ति अधिनियम के तहत जो लोग थे उनका उनका रुझान दिखाई दिए दिया जाने लगा। तो ये द्वितीय चरण था। अब बात करते हैं तृतीय चरण, जो कि उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस का राष्ट्रीय पुस्तकालय का है। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात 1948 में एक अधिनियम पारित कर भारत सरकार ने इसी इंपीरियल लाइब्रेरी को राष्ट्रीय पुस्तकालय घोषित कर दिया। इसी वर्ष पश्चिम बंगाल के तत्कालीन राज्यपाल श्री चक्रवर्ती राजगोपालचारी ने पुस्तकालय को बेलवेडर, जो कि राजभवन था, में स्थानांतरित कर देने की अनुशंसा की थी।
उन्नीस सौ इक्यावन में इसको बेलवेडर में स्थानांतरित कर दिया। अब राष्ट्रीय पुस्तकालय इसी भवन में स्थित है। वर्तमान में भी बेलडेवर कोलकाता में ही राष्ट्रीय पुस्तकालय का भवन स्थित है। श्री बी एस केसवन को राष्ट्रीय पुस्तकालय का प्रथम पुस्तकालय अध्यक्ष नियुक्त किया गया। यानी स्वतंत्रता के बाद जब उसको इंपीरियल लाइब्रेरी से राष्ट्रीय पुस्तकालय नाम दिया तो उसके जो प्रथम ग्रंथालय थे वो थे श्री बी एस केसवन, उनको नियुक्त किया गया था। एक फरवरी उन्नीस सौ तिरपन को उस समय के देश के शिक्षा मंत्री मौलोन, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद द्वारा इसे सर्वसाधारण के खोल देने के लिए घोषणा की गई थी। एक फरवरी उन्नीस सौ तिरपन से सभी लोगों के लिए इसको खोल दिया गया। सन उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार द्वारा डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट पारित किया गया तथा उन्नीस सौ छप्पन में इससे नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में इसे संशोधित करके पत्र पत्रिकाओं भी इसमें को भी इसमें सम्मिलित कर दिया गया। जो उन्नीस सौ चौवन का अधिनियम था उसमें केवल पुस्तकों का ही था प्राप्त करने का, लेकिन उन्नीस सौ छप्पन में उसमें संशोधन करके पत्र पत्रिकाओं को, न्यूज़पेपर को भी उसमें जोड़ दिया गया था। अब बात करते हैं भारत के राष्ट्रीय पुस्तकालय का संगठन एवं उसका प्रबंधन। वर्तमान में प्रशासकीय रूप से राष्ट्रीय पुस्तकालय हमारा जो है उस वह मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। निदेशक जो होता है वह राष्ट्रीय पुस्तकालय का प्रमुख होता है। निदेशक की सहायता के लिए दो पुस्तकालय अध्यक्ष होते हैं। तकनीकी एवं प्रशासनिक कार्यों के लिए उप पुस्तकालय अध्यक्ष, सहायक पुस्तकालय अध्यक्ष एवं तकनीकी एवं व्यावसायिक सहायकों का एक दल होता है। इसके अतिरिक्त दो प्रशासनिक अधिकारी भी होते हैं जो प्रशासनिक मामलों में निदेशक की सहायता करते हैं। राष्ट्रीय पुस्तकालय को कार्य के आधार पर संगठित किया गया है। मुख्य रूप से जो पुस्तकालय के दो विभाग हैं, तकनीकी या व्यावसायिक और दूसरा है प्रशासनिक। तकनीकी या व्यावसायिक जो विभाग है उसका काम है पुस्तकों का चयन करना, उनका क्रय करना, उनका प्रस्तुतिकरण करना और पाठक सेवा और पुस्तक संरक्षण, पुनरावृत्ति, प्रयोगशाला आदि संबंधित कार्य संपन्न किया जाता है। क्या प्रशासकीय विभाग में मुख्य रूप से प्रशासन, सुरक्षा तथा बाग बगीचे के संबंधित कार्य किए जाते हैं। जो प्रशासनिक विभाग होता है उसके द्वारा जो पुस्तकालय की सुरक्षा तथा बाग बगीचे के संबंधित कार्य होते हैं। तो राष्ट्रीय पुस्तकालय के प्रमुख दो विभाग हैं, पहला तकनीकी या व्यावसायिक और दूसरा है प्रशासनिक। तकनीकी जो पुस्तकालय की सेवाएँ हैं, जो पुस्तकालय की व्यवस्थाएँ उनको देखता है, और जो प्रशासनिक विभाग है वह उस पुस्तकालय की सुरक्षा तथा वहाँ की जो बाग बगीचा, जो गार्डन है, उसके संबंधित कार्य देखता है। 31 मार्च 1999 में राष्ट्रीय पुस्तकालय का संग्रह निम्न प्रकार था। पुस्तकें 27 लाख से ज़्यादा थी, पत्रिकाएँ 6 लाख, पांडुलिपियाँ 3000, जो मानचित्र और एटलस पिचासी हज़ार, microfilms ninety six thousand, photographs one lakh twenty one five hundred thousand, government document चार लाख बहत्तर हज़ार, कुल चालीस लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ डॉक्यूमेंट उन्नीस सौ निन्यानवे में थे, जो वर्तमान में बढ़कर साठ लाख के करीब हो चुके हैं। अब जो पुस्तकालय के स्रोत हैं, जो संकलन के स्रोत हैं, वो कौन-कौन से हैं? राष्ट्रीय पुस्तकालय वह है पुस्तकालय आवृत्ति अधिनियम, यानी जो डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट है वो क्रय के द्वारा, दान के स्वरूप में प्राप्त करना और विनिमय के रूप में प्राप्त करना। जो वहाँ पर जो संग्रह है, संग्रह विकास होता है, वह डिलीवरी ऑफ बुक्स एक्ट क्रय के द्वारा, दान के स्वरूप और विनिमय के द्वारा। वहाँ पर जो पुस्तकों का जो प्रस्तुतिकरण किया जाता है, वह प्रस्तुतिकरण वह प्रस्तुतिकरण A A C R two, Anglo American cataloguing rule two के अनुसार किया जाता है। A A C R two अपने कोर्स में नहीं है, यह एक सूचीकरण की प्रक्रिया है कि किस प्रकार से वहाँ के प्रलेखों को सूचीकृत करना है। एक दर्पण के रूप में होता है पुस्तकालय का सूचीकरण, जिसमें ये स्कीम होती है Anglo American cataloguing rule A A C R two. तो राष्ट्रीय पुस्तकालय में जो पुस्तकों का जो प्रस्तुतिकरण है वह A A C R two के अनुसार होता है, और सूचीकरण है वह ड्यू डेसिमल जो क्लासिफिकेशन स्कीम है उसके अंतर्गत किया जाता है। और जो बुक नंबर है वह कटर की जो तीन अक्षर वाली टेबल है उसके अनुसार बुक नंबर तैयार किया जाता है। पाठक की संबंधित सेवाएँ हैं वह लेन देन के संबंधित, यानी लोगों को किताबें इशू करना, रिटर्न करना। वाचनालय एक बहुत बड़ा वाचनालय है, जिस वाचनालय में जाकर जिसमें दस कक्ष बने हुए हैं, 300 से ज़्यादा लोग एक साथ में बैठ सकते हैं, वहाँ पर जाके अध्ययन कर सकते हैं। वांग्मय सूची तथा संदर्भ सेवा प्रदान करना, यानी जो ग्रंथ सूची प्रदान करना लोगों को, ग्रंथ सूची के अकॉर्डिंग पुस्तकें किस प्रकार की, कौन-कौन सी पुस्तकें पुस्तकालय में स्थित है या भारत में कहीं पर भी स्थित है, उसकी वांग्मय सूची यानी बिब्लियोग्राफिक जो कैटलॉग है वो तैयार करना और संदर्भ सेवा, पाठकों की जो क्वायरीज होती है, जो प्रश्न होते हैं, जो ज्ञान के संबंधित प्रश्न होते हैं, आवश्यकता होती है सूचनाएं संबंधित, उन आवश्यकताओं की पूर्ति करना और ये पूर्ति संदर्भ विभाग के द्वारा की जाती है। रिपोग्राफिक सेवाएं, रिपोग्राफिक यानी जो पुराने जो ग्रंथ हैं, जो रेयर्स ग्रंथ हैं, जो फटे पुराने और हस्तलिखित पांडुलिपियां हैं, उन सभी को रिपोग्राफिक सर्विस के द्वारा उपयोग युक्त बनाना, उनको वापस उनका उपयोग किसी माध्यम में हो सके, इस प्रकार उनको तैयार करना, तो रिपोग्राफिक जो सेवाएं होती है वो भी दी जाती है। समसामयिक अभिकृता सेवाएं, जो समसामयिक जो प्रलेख होते हैं उनके संबंधित अवेयरनेस जो सेवाएं हैं, जागरूकता सेवाएं हैं, वो लोगों को प्रदान की जाती है इस पुस्तकालय के द्वारा। रंगनाथन ने भारतीय राष्ट्रीय पुस्तकालय के संबंध में अपने विचार प्रकट करते हुए लिखा है कि सन 1903 में लॉर्ड कर्जन द्वारा संस्थापित इंपीरियल लाइब्रेरी के नाम में राष्ट्रीय पुस्तकालय परिवर्तन कर देने मात्र से उसके समस्त पुस्तकालय कार्य पूरे नहीं हो जाते हैं। इसके परामर्शदाताओं को संघीय सरकार को यह मानने के लिए तैयार करना चाहिए कि राष्ट्रीय पुस्तकालय को जन पुस्तकालय के राष्ट्रीय तंत्र के शीर्ष के रूप में कार्य करने के लिए निर्मित करना तथा संचालित करना, यानी एक अपेक्स बॉडी, शीर्ष बॉडी के रूप में काम करे भारत के सभी पुस्तकालय के रूप में, इस प्रकार से उसको निर्मित करना। यह बातें डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने बताई है कि केवल इंपीरियल लाइब्रेरी से राष्ट्रीय पुस्तकालय नाम बदल देना ही सब कुछ नहीं है। ये कोई बड़ा जो काम तभी हो पाएगा जब हम इसको एक अपेक्स यानी शीर्ष संस्था के रूप में स्थापित करें और यह संस्कृति के राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में निर्मित किया जाए और जो विद्वानों के उपयोग के लिए जो किया गया था, न कि देश के समस्त लोगों के लिए, तो सभी के लिए इसका उपयोग किया जाए, सभी लोगों को इसकी सेवाएँ प्राप्त हो। तो रंगनाथ रंगनाथन ने अपने विचार इस राष्ट्रीय पुस्तकालय पर इस प्रकार से प्रकट किए गए थे।